This video is not sponsored. आप सभी shares को एक ही DMAT account में transfer करके बाकि सभी DMAT account को close करना चाहते हैं. Share transfer करने का कोई भी कारान हो सकता है. तो इस वीडियो में मैं आपको share transfer करने का पूरा process step by step live करके दिखाने वाला हूं. इंडिया में केवल दो depository हैं. CDSL और NSDL. NASDL के बारे में हम किसी और वीडियो में बात करेंगे ये जो प्रोसेस में आपको बता रहा हूँ ये सिर्फ CDSL से CDSL में ही काम करता है यानि कि आपका जो broker है उसका जो depository है वो CDSL है जैसे कि Angel One, Joroda, Apistox, Edelwise और भी बहुत से broker हैं जिनका depository CDSL है पूरी list मैंने screen पर दे दी है और description में इसका link भी दे दिया है आप जाकर check कर सकते हैं तो share transfer करने के लिए आपको क्या क्या चीज़े चाहिए होगी सबसे पहले तो आप जिस DMAT account से share transfer करना चाहते हैं उसकी BOID यानि की DMAT account number और shares को जिस DMAT account में transfer करना चाहते हैं उस DMAT account की BOID चाहिए होगी जैसे की मेरे case में मैं अपने 5PESA DMAT account से अपने grow DMAT account में shares को transfer करना चाहता हूँ तो दोनों account की BOID हमें चाहिए होगी आप DMAT account की profile section में जाकर BOID देख सकते हैं जैसे की 5PESA की बात करें तो 5PESA mobile app में login करके user profile option पर click करना है इसके बाद यहां सबसे उपर आपका नाम दिया होगा इसके क्लिक करेंगे तो यहां पर आपको BOID मिल जाएगी इसी तरह से आप grow app में login करके उपर profile के option पर click करोगे तो यहां पर आपका नाम दिया होगा इसके बाद यहां पर आपकी BOID सो हो जाएगी इसी तरह से आप किसी भी DMAT account में login करके profile option में जाकर BOID देख सकते हैं आप 4 step में shares को transfer कर सकते हैं सबसे पहले आपको CDSL EGS में register करना होगा दूसरे step में trusted account add करना होगा यानि कि जिस DMAT account में आप shares को transfer करना चाहते हैं उसे add करना है तीसरे step में transaction pin change करना है ये step करना जरूरी नहीं है आप pin change कर भी सकते हैं और नहीं भी और 4 step में हम shares को transfer करेंगे तो चलिए अब मैं आपको ले चलता हूँ अपने laptop की screen पर आप ये काम Sam step को follow करके mobile से भी कर सकते हैं मैं आपको laptop पर करके दिखा रहा हूँ ताकि बड़ी screen पर आपको अच्छे से दिखाएं दे किसी भी browser को open करेंगे जैसे कि हमने chrome browser को open किया है और इसमें type करना है cdslindia.com और enter कर देंगे ये public notice है चाहें तो आप इसे read कर सकते हैं इसे close कर देंगे आपके सामने cdsl का official page open हो जाएगा उपर यहां login का option दिया है इसके उपर किलिक करेंगे आपके सामने काफी सारे option आजाएंगे आपको पहले वाला option चूज करना है my easy new इसे चूज करके login पर किलिक करेंगे इसके बाद sign in easy egsd का page open हो जाएगा यदि आपने इसमें पहले से register कर रखा है तो इसमें username और इसमें password डाल कर login कर सकते है क्योंकि हमने इस पर अभी register नहीं किया है इसलिए हमारे पास username और password नहीं है तो सबसे पहले हमें इस पर register करना होगा इसके नीचे आपको दो option में लेंगे to register for easy और to register for egsd cdsl egsd में कैसे register करते हैं इसके उपर मैंने वीडियो बना दिया है उस वीडियो का link आपको description box में मिल जाएगा आप जाकर check कर सकते हैं share transfer करने के लिए आपको egsd में register करना है to register for egsd के सामने click here के उपर click करेंगे इसके बाद egsd registration page open हो जाएगा इसमें आपको dp id एंटर करनी है और इसमें client id एंटर करनी है आप जिस dmatt account से share transfer करना चाहते हैं यहां उस dmatt account की dp id और client id एंटर करनी है जैसे की मेरे 5 पैसा dmatt account में जो share है मैं उन्हें transfer करना चाहता हूँ तो मुझे यहां 5 पैसा dmatt account की dp id और client id एंटर करनी होगी किसी भी DMAT account की 16 digit की जो VOID होती है यानि की DMAT account number होता है उसमें सुरू के 8 digit DPID होती है और last के जो 8 digit होते हैं वो client ID होती है ध्यान रखना आपको ये वाली client ID नहीं डालनी है आपको DMAT account number के last के 8 digit डालने है client ID में चाहें आपका broker angel बन हो या जरोधा हो या up stocks हो सभी में VOID के सुरू के 8 digit DPID होती है और last के 8 digit client ID होती है तो मैंने यहां अपने 5 पैसा account की DPID और client ID डाल दी है इसके बाद इस checkbox में टिक करके terms and condition को accept करेंगे और continue कर देंगे इसके बाद जो mobile number आपके DMAT account में registered है यानि की जिस DMAT account की DPID और client ID आपने इसमें एंटर की है उसमें जो mobile number register है उस पर एक OTP code भेजा गया है अगर किसी कारण से OTP नहीं आता है तो आप recent OTP के सामने click here पर click करके फिट से OTP code मंगा सकते हैं OTP code डालने के बाद continue कर देना है यहाँ पर आपको आपकी DPID, client ID, email address और mobile number दिखाई दे रहा होगा इसके बाद आपको username create करना है आप कोई भी username बना सकते हैं जो आपको याद रखने में आसान हो यहाँ से आपको एक security question चूस करना है जो question आपको सही लगे उसे चूस करके इसमें उस question का answer डालेंगे इसमें फिर से answer डालेंगे इसके बाद account type में आपको चूस करना है trusted account और continue कर देना है यह देखिए उपर एक pop-up आ गया है registration successful इसे okay कर देंगे अब आपको trusted details एंटर करनी है आप जिस DMAT account में share transfer करना चाहते हैं इसमें उस DMAT account की BOID एंटर करेंगे जैसे कि मैं अपने grow DMAT account में share transfer करना चाहता हूँ तो मुझे इसमें अपने grow DMAT account की BOID एंटर करनी होगी या आप बाद में भी trusted account एट कर सकते हैं जैसे ही आप इसमें BOID डालकर submit करेंगे आपके registered mobile number पर एक OTP code send हो जाएगा इसे OK करेंगे उस OTP code को इसमें डालकर OK कर देंगे ये देखिए success request for mapping trusted account send to your DP DP को request चली गई है 4-5 घंटे में account इसमें map हो जाएगा इसके बाद आप share को transfer कर सकते हैं इसे OK कर देंगे इसी तरह से आप और भी trusted account add कर सकते हैं इसके बाद continue कर देना है इसके बाद अगला step आ जाता है grouping यदि आपके पास बहुत सारे DMAT account है तो वो यहाँ पर दिख जाएंगे और जो DMAT account दिखाई नहीं दे रहा है तो यहाँ और वाले section में BOID डालकर यहाँ plus पर click कर देना है आपका DMAT account add हो जाएगा आप जो DMAT account map करना चाहते हैं उनके सामने checkbox में टिक करके submit कर देंगे इसके बाद continue कर देना है आपका registration complete हो चुका है Congratulations, you successfully registered for EGS 24 घंटे के अंदर आपको 2 email आएंगे एक email में आपका CDSL EGS का login password भेजा जाएगा और दूसरे email में pin भेजा जाएगा जैसे कि आप देख सकते हैं हमें email आ गया है यह जो पहले वाला email है इसमें EGS का login password भेजा गया है Your password for EGS यह हमारा login password है और यह जो दूसरा email है इसमें pin आया है इसी pin के दुआरा आप किसी भी transaction को authenticate कर सकेंगे यानि कि share transfer करते समय भी इसी pin को डाल कर authenticate करना होगा इसके बाद आपको EGS account में login करना होगा login page पर जाकर इसमें username डालना है और इसमें login password डालेंगे जो password आपको email के दुआरा मिला है और login करेंगे login होते ही आपसे password चेंज करने के लिए बोला जाएगा इसमें old password डालेंगे इसमें नया password डालना है आप यहाँ alpha numeric और numbering में password बना सकते हैं जो की minimum 8 character और maximum 14 character का होना चाहिए इसमें फिर से नया password डाल कर submit कर देंगे आप देख सकते हैं हमारे सामने pop-up आ गया है password changed successfully इसे ok कर देना है यहाँ mislinious का option दिया है इस पर किलिक करेंगे इसमें आपको added trusted account के उपर किलिक करना है यहाँ पर आपके trusted accounts हो जाएंगे हमने easiest पर register करते समय जो एक trusted account add किया था grow का यह DP के दोरा authenticate हो गया है authenticate by DP अब इसमें share को transfer किया जा सकता है आप यहाँ किलिक करके इसमें और भी trusted account add कर सकते हैं इसमें BOID डालका submit करेंगे submit करते ही DP को account mapping की request चली जाएगी और 24 घंटे के अंदर account authenticate हो जाएगा इसे OK कर देंगे अभी यह pending for authentication है जब तक यह request DP के दोरा authenticate नहीं होगी तब तक आप share को transfer नहीं कर सकते हैं जैसे कि हमारा यह वाला account DB के दोरा authenticate हो चुका है इसी में हम share को transfer करेंगे लेकिन इससे पहले हम authentication pin change करेंगे pin change करना जरूरी नहीं है लेकिन आप pin को change करेंगे तो अच्छा रहेगा आपको mislaneous option पर ही click करना है यहाँ change pin का option दिया है इस पर click करेंगे इसमें पुराना pin डालेंगे जो pin email पर आया था उसे डालना है और इसमें नया pin create करना है जो की login password से अलग होना चाहिए आप alpha numeric में pin बना सकते हैं यह किसी भी special character को accept नहीं करता है आपको alpha numeric में ही pin बनाना है इसमें फिर से नया pin डालकर submit कर देंगे आपका pin successfully change हो जाएगा इसे ok कर देंगे अब आता है चोथा step share को कैसे transfer करना है यहां transaction का option दिया है इस पर click करेंगे अब setup पर click करेंगे यहां एक pop-up सो हो जाएगा इसे ok कर देंगे यहां आपको bulk setup का option मिलेगा इस पर click करेंगे यहां आपको तीन option मिलेंगे transaction, settlement और early pay in आपको transaction वाले section में ही रहना है buy sell flag में आपको यहां sell select करना है यहां setup B.O.ID दी है यानि कि जिस DMAT account से आप share transfer कर रहे हैं यह उसकी B.O.ID है यहां execution date में आज की date select करेंगे जैसे कि आज 11 July 2023 है मैंने 11 July select कर लिया है यहां से counter B.O.ID select करेंगे यानि कि जिस DMAT account में आप share transfer कर रहे हैं उसकी B.O.ID select करनी है यहां 2 B.O.ID सो हो रही है हमने जो दूसरा trusted account add किया था वो भी authenticate by DP हो गया है इसलिए यहां 2 B.O.ID सो हो रही है मैं अपने grow DMAT account में share transfer कर रहा हूँ इसलिए मैं grow DMAT account की B.O.ID select करूँगा इसकी बाद नीचे आएंगे और entity identifier में NA select करेंगे इसकी बाद इस plus के button पर click करेंगे इसमें ISIN number enter करेंगे आपको account ISINS पर click करना है हमारे 5 pluser DMAT account में दो company के share है Tata Power और Yes Bank मैं Tata Power के share को transfer करना चाहता हूँ यहां इसका ISIN number दिया है इसके उपर click करेंगे तो इस तरह से यहां ISIN number आ जाएगा इसमें आपको quantity enter करनी है आप कितने share transfer करना चाहते हैं आप एक share भी transfer कर सकते हैं या आप पूरे के पूरे share transfer कर सकते हैं जैसे की मैंने इसमें पूरे के पूरे 24 share डाल दिये हैं यहां से एक region select करना है आपको यहां बहुत सारे region दिखाई देंगे लेकिन यहां तीसरे number पर जो region दिया है transfer to own account आप इसे select करेंगे आप किसी दूसरे के account में transfer नहीं कर सकते हैं यह process CDSL से CDSL आपके खुद के account में ही काम करता है यहां और जाला कुछ नहीं करना है और OK कर देंगे तो इस तरह से share यहां पर add हो जाएगा जैसे की यहां Tata Power add हो गया है आप इसी तरह से यहां और भी share add कर सकते हैं फिर से plus के button पर click करेंगे अब account IS INS पर click करेंगे इस बार हम Yes Bank के share को add करेंगे IS INS number के उपर click करेंगे तो इसमें IS INS number आ जाएगा इसमें quantity enter करेंगे और यहां से region select करेंगे transfer to on account और OK कर देंगे तो यह देखिए यहां Yes Bank का share भी add हो गया है आप यहां कितने भी share add कर सकते हैं यहां click करके share को edit कर सकते हैं submit करेंगे आपके सामने एक pop-up आ जाएगा the settlement transaction are temporarily set up with transaction ID please verify commit the same before cut off time इसे OK करेंगे यह देखिए अभी हां लिखा आ गया है transaction successfully executed अब आपको verify पर click करना होगा आपके सामने इस तरह का pop-up आ जाएगा इसे OK करेंगे अब आपको commit करना है इस check box में tick करके commit पर click करेंगे इसके बाद आपके registered mobile number और email ID पर एक OTP code send हो जाएगा जिसे इसमें डालकर submit कर देना है इसके बाद आपको pin enter करना है जो pin आपको email के द्वारा मिला था अगर आपने pin change कर लिया है तो नया pin डालना है जो आपने change किया है जैसे कि हमने pin change कर लिया है हम नया pin डालेंगे pin डालकर OK कर देंगे इसके बाद यहां transaction ID आ जाएगी और इस status में authenticate successfully लिखा आ जाएगा बस अब आपका काम खत्म हो चुका है 24 से 48 घंटे में share आपके account में transfer हो जाएगे इसके आगे का वीडियो 8-9 घंटे बात का है यह देखिए CDSL से मुझे email आया है इसमें बताया गया है कि Tata Power Company के 24 सेयर आपके इस DMAT account से 11 जुलाई 2023 को 7 बचकर 26 मिनट 56 सेकंड पर debit हुए है और उसी दिन एक और email मिला है CDSL से इसमें बताया है कि Tata Power Company के 24 सेयर आपके इस DMAT account में 11 जुलाई 2023 को 7 बचकर 26 मिनट 56 सेकंड पर credit हुए है अब हम अपने 5 पैसा DMAT account में जाकर देखते हैं तो अब यहाँ पर Tata Power के सेयर 100 नहीं हो रहे है और मैं अपने Grow DMAT account में जाकर देखता हूँ तो यहाँ पर Tata Power के 24 सेयर आ गए हैं तो यह 24 घंटे भी नहीं लगे सेयर को transfer होने में मैंने सुभा लगबग 11 बजे सेयर transfer की request की थी और साम 7.5 बजे तक यह transfer हो गए हैं तो यह है पूरा process सेयर transfer करने का लास्ट में मैं आपको एक disclaimer देना चाहता हूँ कि इसमें मेरी कोई भी personal financial advice नहीं है इस वीडियो में मैंने आपको किसी भी तरह के mutual fund या stock को buy करने या sell करने की सला नहीं दी है मैंने केवल उधारन के तोर पर आपको समझाया है अगर आपको share market में किसी भी तरह का profit या loss होता है इसकी हमारी कोई जिमेदारी नहीं होगी कोई भी investment या trading करने से पहले अपने financial advisor से सला जुरूर लें दोस्तो इस वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो like करिए, share करिए और अभी तक हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिए और साथ में bell icon पर जरूर किलिक करिएगा जिससे कि आपको हमारी आने वाली हर एक new video की notification सबसे पहले मिल सके Thanks for watching this video